आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है two projectile are projected which have the same range. If first projectile is projected at 30 degrees and its maximum height is h, then the maximum height of other projectile is. Okay, तो दो projectile के लिए सेम रेंज है, मीन्स ऐसा कब होता है अपना, मीन्स अपना एक, एक कोऑर्डिनेट प्लेन है, ठीक है, एक टू डी अपना कोऑर्डिनेट प्लेन है, यहाँ पे अपन projectile कर रहे हैं, ठीक है, प्रोजेक्ट कर रहे हैं, बॉल को प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर हमने इसको थीटा एंगल पे प्रोजेक्ट किया, ठीक है, तो हम कैसे से एनालाइज करते थे इसका मोशन, इसकी वेलोसिटी को हम दो कंपोनेंट में डिवाइड कर लेते थे। एक तो अपना हॉरिजॉन्टल हो जाता था, अगर अपने जिस स्पीड से इसे प्रोजेक्ट किया है वो यू है, तो ये वाला कंपोनेंट you cos theta हो जाएगा, एंड वर्टिकल कितना हो जाएगा अपना, वर्टिकल हो जाएगा you sine theta, right. तो इसका टाइम पीरियड कैसे हो जाता था, टाइम ऑफ फ्लाइट बोलते थे जिसे हम इस projectile का, वो हो जाता था जिस टाइम में ये क्या करे, मीन्स इतने टाइम में एयर पर रहेगा, वो होता था इसका टाइम ऑफ फ्लाइट, ठीक है। जो हम कैसे निकाल लेते थे, मीन्स इसकी जो वर्टिकल वेलोसिटी को अगर ऑब्जर्व करेंगे तो ये पहले क्या करेगा, ऊपर जाएगा एंड उसके बाद नीचे आएगा, ठीक है। तो टोटल टाइम लगेगा जो, वही इसका टाइम ऑफ फ्लाइट होगा। एंड ये कैसे हम फाइंड कर सकते हैं, second equation of motion apply कर देते हैं, तो इसका डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, final zero. Second equation of motion होती है अपनी h equal to U T plus half of A T square, ठीक है। सिंस यहाँ से स्टार्ट किया था इसने, यहीं वापस आ गया, तो एच हो गया अपना जीरो। इनिशियल वेलोसिटी क्या है, you sine theta, ठीक है, into T time of flight. Acceleration due to gravity g downward लग रहा है तो minus one by two g of T square, ठीक है। तो एक तो टी अपना जीरो आ जाएगा एंड दूसरा टी जो कि अपना टाइम ऑफ फ्लाइट होगा वो आ जाएगा two u sine theta by g, right. अब रेंज क्या होती थी, रेंज होती थी मीन्स इतने टाइम में इसने हॉरिजॉन्टल में कितनी डिस्टेंस कवर की, उसको हम रेंज बोलते थे, ठीक है। तो यहाँ से रेंज हो जाएगी, हॉरिजॉन्टल में इसकी जो स्पीड है वो कांस्टेंट है, u cos theta into time period, ठीक है। तो ये आ जाता था अपना u square sine two theta divided by g, ठीक है। अब होता क्या था, मीन्स अगर हम थीटा को अगर इधर pi by two minus theta put कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, u square sine of two times of pi by two minus theta divided by g, ठीक है। तो टू से मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा पाई माइनस टू थीटा, तो u square sine of pi minus two theta. अब sine of one eighty minus two theta क्या होता है, साइन टू थीटा, तो ये तो सेम आ गया ना। मीन्स यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ से हम बोल सकते हैं कि जो रेंज है वो theta and pi by two minus theta के लिए इक्वल होगी, ठीक है। तो एक अगर एंगल अपना थर्टी डिग्री है, ठीक है, तो दूसरा एंगल कितना हो जाएगा सिक्सटी डिग्री, जिसके लिए जो अपनी रेंज होगी वो क्या होगी, सेम होगी। लेकिन मैक्सिमम हाइट के बारे में क्या बोल सकते हैं, वो हमें फाइंड करनी पड़ेगी। तो मैक्सिमम हाइट क्या होती थी अपनी, एच मैक्स मीन्स जितनी मैक्सिमम हाइट तक ये पार्टिकल अपना जा रहा है, तो वो कैसे फाइंड कर सकते हैं? वो फाइंड कर सकते हैं मीन्स इसे टी बाई टू टाइम जाने में लगा होगा, टी बाई टू टाइम आने में, ठीक है। तो हमें जो एच मैक्स फाइंड करना है तो एच हो जाएगा अपना initial velocity u sine theta into time period का हाफ, तो ये हो जाएगा u sine theta by g, right, minus one by two g into इसके हाफ का square means u sine theta divided by g इसका स्क्वायर, ठीक है। ये हो जाएगा अपना एच मैक्स। इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से एच मैक्स आ जाएगा अपना u square sine square theta divided by two g, ठीक है। अब अपना एक तो थीटा है कितना, एक थीटा है थर्टी डिग्री, जिसके लिए एच की वैल्यू, एच मैक्स की वैल्यू हमें एच दी गई है, ठीक है। दूसरा थीटा हो जाएगा अपना सिक्सटी डिग्री, जिसके लिए रेंज सेम होगी, उसके लिए एच डैश हमें फाइंड करना है। तो जब हम theta equal to thirty degree put करेंगे तो ये कितना हो जाएगा h equal to u square, ठीक है, डिवाइडेड बाई टू जी तो कॉमन रहने वाला है। साइन थर्टी कितना होता है one by two, one by two का स्क्वायर, ठीक है। दूसरे केस में एच डैश बोल देते हैं, u square by two g अपना कॉमन रहेगा, ठीक है। थीटा सिक्सटी डिग्री पुट कर देंगे तो रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर कितना आ जाएगा अपना थ्री बाई फोर, ठीक है। दोनों को डिवाइड कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा अपना h by h dash equal to u square by two g, तो दोनों में सेम है तो ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। ये कितना आएगा अपना वन बाई थ्री, ठीक है। यहाँ से एच डैश आ जाएगा थ्री एच। मीन्स दूसरे एंगल के लिए जिसके लिए रेंज सेम है theta equal to sixty degree के लिए, उसके लिए मैक्सिमम हाइट थ्री एच होगी। मीन्स ऑप्शन बी अपना करेक्ट है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।